Hello students, how are you? I hope आप सभी बढ़िया होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज हम बात करेंगे यूनिट फोर के एक important topic rate of reaction के बारे में और इसको अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स जो हैं उनके बारे में आज हम बात करेंगे। ठीक है, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी CHEMISTRY में, आपकी एनसीईआरटी में ये क्वेश्चन है, तो प्लीज़ गाइस कंसंट्रेशन यहाँ पर बनाए रखिएगा। अगर आपकी कंसंट्रेशन यहाँ व्हाइट बोर्ड पर रहेगी एंड तक तो ये वीडियो आप अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, डेली लाइफ के जो एग्जाम्पल हैं उनके थ्रू मैं आपको क्लियर करवाऊंगा ये जो वीडियो है ये। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम जो Rate of Reaction है इसकी डेफिनेशन क्या है ये हम देख लेते हैं। लिखा है it is defined as the change in concentration of any one of reactant और प्रोडक्ट पर यूनिट टाइम। मतलब कि पर यूनिट टाइम में प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में या फिर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में जो चेंज होता है या जो चेंज आता है वही Rate of Reaction कहलाता है। अब इसकी जो यूनिट है, यूनिट मैंने नहीं लिखी, यूनिट इसकी होती है mole litre inverse time inverse. ठीक है, ये इसकी यूनिट होती है। अब ये कहाँ से आई, कैसे आई, ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे, है ना। मैं आपको क्लियर करवा दूंगा कि mole litre inverse time inverse rate of reaction की यूनिट कैसे हुई, है ना, आगे हम देखेंगे इसको। चलिए अब यहाँ से Rate of Reaction का जो फॉर्मूला है इस डेफिनेशन से वो हम निकाल लेते हैं। Rate of reaction is equals to change in concentration of reactant और प्रोडक्ट अपॉन में क्या लिखा है, चेंज इन टाइम, है ना। मतलब कि टाइम के रिस्पेक्ट में प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में जो चेंज आता है वही क्या कहलाता है, हमारा Rate of Reaction कहलाता है। अब ये जो चीज़ लिखी है यहाँ पर, इसको मैं स्टार बना देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, है ना। लिखा है यहाँ पर with respect to time the concentration of reactant becomes decrease while the concentration of product becomes increase. मतलब कि यहाँ पर जो लिखा है इसको मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूँ। यहाँ पर क्या लिखा है कि जो टाइम होता है, टाइम दिया हुआ है हमें, तो उसके रिस्पेक्ट में जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी, और जो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज हो जाएगी। अब स्वाभाविक सी बात है, सिंपल सी बात है कि हमारे पास कोई रिएक्टेंट है, उससे हमें प्रोडक्ट बनाना है, तो जैसे जैसे रिएक्टेंट की जो कंसंट्रेशन है वो कम होगी, डिक्रीज होगी, तो उतनी ही क्वांटिटी में जो प्रोडक्ट है वो फॉर्म होगा हमारा, है ना। इसको एक एग्जांपल से हम समझते हैं। सपोज कीजिए आपके पास पांच टेनिस की बॉलें हैं, है ना, पांच टेनिस बॉल्स है आपके पास, और ये आपका स्टार्ट है, यहाँ से आपको स्टार्ट करना है, है ना, और ये आपका एंडिंग पॉइंट है, ये टास्क समझ लीजिए आप, चैलेंज समझ लीजिए कि आपको पांच बॉल दी गई हैं टेनिस की, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये आपका एंडिंग पॉइंट है, है ना, ये आपका टारगेट है। यहाँ पर, यहाँ पर आपको ये पांच गेंद जो है ये यहाँ पर रखनी है एक एक करके, और आपको टाइम दिया गया है एक मिनट का, है ना। तो यहाँ से यहाँ तक रखने में क्या होगा, जैसे जैसे यहाँ पर बॉल्स की संख्या कम होगी, जैसे जैसे यहाँ पर बॉल्स कम होगी वैसे वैसे यहाँ पर बॉल्स बढ़ती चली जाएगी। एक यहाँ एक बॉल उठा करके आपने यहाँ पर रख दी, एक यहाँ पर कम हो गई, एक यहाँ पर बढ़ गई। दूसरी आप, आपने यहाँ पर यहाँ से उठा करके फिर से यहाँ पर रख दी, ये बढ़ गई। तीसरी यहाँ से उठा करके फिर से यहाँ पर रख दी, यहाँ पर बढ़ गई। मतलब कि ये आप रिएक्टेंट मान लीजिए और ये आप प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मान लीजिए। तो जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाएगा रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन कम हो जाएगी, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट पर जो बॉल्स रखी है वो कम हो जाएगी और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, यानी कि एंडिंग पॉइंट पर जो बॉल्स रखी हैं उनकी संख्या बढ़ती चली जाएगी। सही है। तो यहाँ पर यही है, यही सीन रहेगा यहाँ पर जो लिखा है इसमें कि with respect to time, time के रिस्पेक्ट में जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन है वो डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी, और इसी के साथ में प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाएगी, प्रोडक्ट की जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर इसी के बेस पर ये फॉर्मूला यहाँ पर बनाया हुआ है। ये दोनों फॉर्मूले मैंने इस थ्योरी के थ्रू बनाए हैं। क्या लिखा है, rate of reaction is equals to decrease in the concentration of reactants upon change in time. ठीक है, अब यहाँ पर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में कैसे लिख सकते हैं, देखिए डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है यानी कि माइनस है ना, डिक्रीज होगा यानी कि माइनस। अब चेंज, देखिए decrease in the concentration of reactant, मतलब कि चेंज हो रहा है तो चेंज के लिए हमने डेल्टा लगा दिया। अब रिएक्टेंट के लिए मैं आर लगा देता हूं यहाँ पे, delta minus delta R upon delta T, है ना। इस तरह से भी लिख सकते हैं Rate of Reaction को, रिएक्टेंट की Rate of Reaction को माइनस से रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब दूसरी जो, दूसरा जो फॉर्मूला लिखा है वो है rate of reaction is equals to increase in the concentration of product upon change in time. Increase हो रहा है यानी कि बढ़ रहा है, तो हम यहाँ पे पॉजिटिव साइन लगा सकते हैं, है ना। डेल्टा प्रोडक्ट के लिए मैं यूज कर रहा हूँ P upon delta T, change in time है ना, तो चेंज इन टाइम के लिए डेल्टा टी, और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन चेंज हो रही है, इंक्रीज हो रही है यानी कि डेल्टा पी। तो इस तरह से भी हम शो कर सकते हैं Rate of Reaction को। रिएक्टेंट के लिए हम ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं और प्रोडक्ट के लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। अब इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, फाइनल फॉर्मूला इस तरह से भी हो सकता है, ना तो प्रोडक्ट के बारे में लिखे ना रिएक्टेंट के बारे में लिखे, सिर्फ और सिर्फ कंसंट्रेशन लिख दे हम, तो क्या हो जाएगा, rate of reaction is equals to plus minus del C upon del T, है ना। सी मीन्स कंसंट्रेशन और टी मीन्स टाइम। अब मैंने आपको बताया था कि जो Rate of Reaction की यूनिट है mole litre inverse time inverse, ये कैसे आई, तो ये आएगी इस फॉर्मूले के थ्रू। अब देखिए यहाँ पर डेल सी ये क्या है, कंसंट्रेशन, चेंज इन कंसंट्रेशन। तो वो कंसंट्रेशन की जो, अ, यूनिट होती है वो क्या होती है, मोल पर लीटर, ठीक है, मोल पर लीटर होती है कंसंट्रेशन की यूनिट। अब टाइम की यूनिट क्या होती है, अपॉन में टाइम की यूनिट लिख देंगे हम, टाइम की यूनिट होती है सेकेंड इनवर्स, सेकेंड, है ना, या फिर अगर टाइम लिखे तो टाइम भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे, है ना। अब ये टाइम जैसा ही ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, मोल लीटर इनवर्स हो जाएगा, है ना, और ये टाइम ऊपर जाएगा तो टाइम इनवर्स हो जाएगा। अब यहाँ पर डिपेंड करता है टाइम के ऊपर कि वो सेकेंड में है, मिनट में है या ईयर में है, है ना। अगर मिनट में है तो इसकी यूनिट ये भी हो सकती है mole litre inverse minute inverse. अगर सेकेंड इनवर्स में हो तो सेकेंड इनवर्स हो जाएगा, ईयर में हो तो ईयर इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको कि यहाँ पर मिनट इनवर्स है, सेकंड इनवर्स है या ईयर इनवर्स है। ये है क्या, टाइम ही तो है एक्चुअल में, है ना, टाइम ही है। तो इसीलिए जो मेन यूनिट है Rate of Reaction की वो हो जाएगी mole litre inverse time inverse. अगर सेकंड है तो सेकंड इनवर्स, मिनट है तो मिनट इनवर्स भी हो सकता है। तो आई होप यहाँ पर जो Rate of Reaction की डेफिनेशन मैंने लिखी है और जो फॉर्मूले लिखे हैं ये सभी के सभी एग्जाम्पल के थ्रू आपको अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। अब इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं Rate of Reaction को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स। तो चलिए गाइज अब हम बात करते हैं factors affecting rate of reaction कि कौन-कौन से फैक्टर्स जो है वो Rate of Reaction को अफेक्ट करते हैं। चलिए, तो फर्स्ट जो, अ, हेडिंग लिखा है नेचर ऑफ रिएक्टेंट। अब इसमें क्या लिखा है ध्यान देते हैं, greater the bond dissociation enthalpy of reactant lesser the rate of reaction because large amount of energy required to break the bonds of reactants. सही है, मतलब कि जितनी ज़्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होगी रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स की उतनी ही Rate of Reaction कम होगी। क्यों, क्यों होगी कम? क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी हमें देनी होगी उनके बॉन्ड्स को ब्रेक करने के लिए, उनके बॉन्ड्स को तोड़ने के लिए, ठीक है, सही है, है ना। तो इसीलिए greater the bond dissociation energy या एंथैल्पी, जितनी ज़्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी होगी Rate of Reaction उतनी ही कम होगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि rate of reaction is inversely proportional to the bond dissociation energy of reactant molecules, है ना। बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी ज़्यादा यानी कि Rate of Reaction कम। क्यों हो, क्यों होगी कम? क्योंकि हमें ज़्यादा एनर्जी देने की ज़रूरत होगी उनके बॉन्ड्स को ब्रेक करने के लिए, तोड़ने के लिए, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट क्लियर है। सेकंड जो हेडिंग है वो लिखी है यहाँ पर फिजिकल स्टेट, मतलब कि जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं उनकी फिजिकल स्टेट किस पर, अ, कौन सी है उस पर भी डिपेंड करेगी Rate of Reaction। अब यहाँ पर लिखा है in gaseous state reactant molecules have more kinetic energy. Kinetic energy मतलब कि रैंडमली जो मोशन होता है गैसियस पार्टिकल का वो होता है काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो kinetic energy therefore they have more collision. Collision मतलब कि टक्कर, है ना, टक्कर मारते हैं जो गैसियस पार्टिकल होते हैं मॉलिक्यूल्स के, वो एक दूसरे को भी टक्कर मारते हैं। और जो, अ, कंटेनर होता है, सपोज कीजिए ये हमारे पास एक कंटेनर है, एक क्लोज्ड कंटेनर है, इसके अंदर ये गैस के पार्टिकल हैं छोटे-छोटे। अब ये गैस के पार्टिकल दूसरे पार्टिकल को भी टक्कर मारेंगे, कोलिजन करेंगे, और यहाँ पर जो कंटेनर है इसकी जो दीवार है, वॉल है, इससे भी कोलिजन करेंगे। तो यही लिखा है यहाँ पर दे हैव मोर कोलिजन, है ना। जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में उतना ही ज़्यादा कोलिजन होगा, और जितना ज़्यादा कोलिजन होगा उतनी ही Rate of Reaction इंक्रीज होगी, है ना। आगे लिखा है while in solid state particles have less kinetic energy, है ना। सॉलिड स्टेट में क्या होता है, पार्टिकल्स में लेस काइनेटिक एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी कम होती है, so they have less collision, इसीलिए उनमें क्या होता है, लेस कोलिजन होता है, मतलब कि कोलिजन या टक्कर क्या होगी, कम होगी। तो जितनी कम टक्कर होगी, जितना कम कोलिजन होगा, उतनी ही, अ, Rate of Reaction भी कम होगी, है ना। कंक्लूजन यहाँ पर यह है कि काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है तो कोलिजन ज़्यादा, कोलिजन ज़्यादा है तो Rate of Reaction भी इंक्रीज होगी। इसके अपोजिट जब सॉलिड स्टेट में कोई, अ, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है तो उनके पार्टिकल में जो काइनेटिक एनर्जी है वो कम होगी, काइनेटिक एनर्जी कम है तो कोलिजन कम होगा, और कोलिजन कम है तो Rate of Reaction भी कम होगा। ठीक है, क्लियर है सेकंड पॉइंट भी। अब थर्ड हेडिंग लिखा है टेम्परेचर। इसमें क्या लिखा है देखते हैं, Rate of Reaction is directly proportional to temperature, मतलब कि Rate of Reaction जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा टेम्परेचर के। जितना ज़्यादा टेम्परेचर Rate of Reaction भी उतनी ही ज़्यादा इंक्रीज होगी। Because at high temperature kinetic energy, है ना, शॉर्ट फॉर्म लिखा है K E means kinetic energy, because at high temperature kinetic energy of molecules molecule increases, so rate of reaction increases, है ना। जितनी ज़्यादा, अ, जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा Rate of Reaction उतनी ही ज़्यादा होगी। क्यों होगी? क्योंकि हाई टेम्परेचर पे क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी मॉलिक्यूल्स की, जो कि, अ, कोलिजन भी ज़्यादा करेगी, है ना। जो मॉलिक्यूल्स हैं वो कोलिजन भी ज़्यादा करेंगे, और कोलिजन ज़्यादा होता है तो Rate of Reaction भी बढ़ती है। हमने पिछले, अ, जो पिछला जो पॉइंट है उसी में ये क्लियर किया है, है ना। तो जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी उतनी ही ज़्यादा Rate of Reaction रहेगी। आगे लिखा है it is observed that rate of reaction becomes Twice और thrice when 10 degree centigrade temperature increases of the reactants. ये देखा गया है, ऑब्जर्व किया गया है कि Rate of Reaction ट्वाइस और थ्राइस हो जाती है, है ना, दो गुना या तीन गुना हो जाती है जब 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हम इंक्रीज करते हैं रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स का, है ना। 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं रिएक्टेंट का तो जो Rate of Reaction है वो ट्वाइस या फिर थ्राइस हो जाती है, दो गुना या तीन गुना तक बढ़ जाती है, ऐसा देखा गया है, ऑब्जर्व किया गया है एक्सपेरिमेंटली, ठीक है। तो जो थर्ड पॉइंट है, थर्ड हेडिंग है टेम्परेचर, ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अब फोर्थ पॉइंट है प्रेशर। प्रेशर का भी बहुत ही ज़्यादा रोल रहेगा, बट कब रहेगा, जब कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स गैसियस फॉर्म में हो तब, है ना। सॉलिड और लिक्विड फेज में अगर कोई गैस, कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं तो वहाँ पर प्रेशर का इतना रोल नहीं रहता है जितना कि कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल अगर गैसियस फॉर्म में है तो लगेगा, तो रहेगा, ठीक है। चलिए, इसमें लिखा rate of reaction is directly proportional to pressure, है ना। Rate of reaction directly proportional रहता है प्रेशर के, because in incre-, because on increasing pressure number of particles per unit volume increase, है ना। सपोज कीजिए हमारे पास फिर से एक कोई कंटेनर है और यहाँ पर कोई गैस के पार्टिकल या रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल हैं जो कि गैसियस फॉर्म में है। अब इसके ऊपर हम कोई प्रेशर नहीं लगा रहे हैं तो यहाँ तक ये रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल प्रेजेंट है। अब जैसे ही हमने ऊपर से प्रेशर लगाना स्टार्ट किया, ऊपर से हम प्रेशर लगा रहे हैं पिस्टन के थ्रू, तो जि-, जैसे जैसे हम प्रेशर अप्लाई करेंगे ये रिएक्ट, ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल हैं गैस के पार्टिकल, ये यहाँ पर प्रेजेंट थे, तो जितना ज़्यादा हम प्रेशर लगाएंगे ये सब के सब यहाँ पर आकर के इकट्ठे हो जाएंगे। जितने ज़्यादा, जितना ज़्यादा हम प्रेशर लगाएंगे उतने ही पास पास में यहाँ पर आ जाएंगे। तो यही है, यहाँ पर यही लिखा है कि rate of reaction is directly proportional to pressure because on increasing pressure number of particles per unit volume increase. मतलब कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स, जो पार्टिकल्स के नंबर हैं वो बढ़ जाएंगे, पार्टिकल्स की संख्या पर यूनिट वॉल्यूम में बढ़ जाएगी, ठीक है। तो प्रेशर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल गैसियस फॉर्म में हो तब, सॉलिड और लिक्विड में इतना अफेक्ट नहीं करता है प्रेशर। ओके, अब लास्ट लिखा है catalyst. In the presence of positive catalyst. पहली बात तो कैटालिस्ट का मतलब आपको पता होना चाहिए। कैटालिस्ट का मतलब होता है कि जो रिएक्शन है वो अगर स्लो हो रही है तो उसमें अगर हमने कोई पॉजिटिव कैटालिस्ट डाल दिया तो वो रिएक्शन रैपिडली हो जाएगी, फास्टली हो जाएगी। बट ऐसे भी कैटालिस्ट देखे गए हैं जो रिएक्शन को स्लो कर देते हैं, उन्हें नेगेटिव कैटालिस्ट भी कहते हैं, है ना। जो रिएक्शन फास्टली हो रही है उसमें अगर हमने नेगेटिव कैटालिस्ट ऐड कर दिए तो वो रिएक्शन जो है वो फास्ट जो हो रही है वो स्लो हो जाएगी, ठीक है। तो कैटलिस्ट किसी रिएक्शन को स्टार्ट नहीं करते हैं, वो रिएक्शन को या तो स्लो कर देते हैं या फास्ट कर देते हैं, बस यही है कैटलिस्ट का मतलब, है ना।
इसमें लिखा है in the presence of positive catalyst, है ना, पॉजिटिव कैटलिस्ट, पॉजिटिव कैटलिस्ट मैंने आपको बताया रिएक्शन को फास्ट कर देंगे। ये क्या करेंगे, lower down the activation energy E A, है ना, activation energy, hence increase the rate of reaction. अब यहाँ पर लिखा है एक्टिवेशन एनर्जी, इसका मतलब ये है, शॉर्ट में आप सीधा सा समझ लीजिए, स्वीट सा, कि एग्जाम्पल देता हूँ मैं कि अगर आपको कॉलेज में पढ़ना है, भैया आपको first year, second year, final year करना है, तो आपको आपकी लिमिटेशन है कि आप पहले टेंथ करेंगे, फिर इलेवेंथ करेंगे, फिर ट्वेल्थ करेंगे, और ट्वेल्थ करने के बाद में आप कॉलेज में इंटर करेंगे, सही है। तो यहाँ पर भी लिमिटेशन होती है किसी भी Rate of Reaction की, कि जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है तो रिएक्टेंट को एक बैरियर, है ना, एक लिमिट होती है, वो क्रॉस करनी पड़ती है, तब जाकर के वो रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। इसके बारे में हम आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, बट अभी सिर्फ मैं शॉर्ट में आपको समझा रहा हूँ, है ना। तो एक्टिवेशन एनर्जी का मतलब कि जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो आ, उनकी एक लिमिट होती है, वो एक बैरियर क्रॉस करते हैं तभी जाकर के प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हैं और कोई रिएक्शन सक्सेस होती है। तो यहाँ पर यही लिखा है कि जब पॉजिटिव कैटलिस्ट हम अगर ऐड कर देंगे या पॉजिटिव कैटलिस्ट की प्रेजेंस होगी किसी रिएक्शन में, तो वो क्या कर देंगे, एक्टिवेशन एनर्जी को डाउन कर देंगे, लोअर डाउन लिखा है, lower down the activation energy, low कर देंगे एक्टिवेशन एनर्जी को या एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देंगे। तो एक्टिवेशन एनर्जी जैसे ही कम करी तो Rate of Reaction बढ़ जाएगी, है ना। क्योंकि जो आ, आपको बोल दिया जाए कि टेंथ आपने कर ली है, अब आपको ट्वेल्थ नहीं करना है, इलेवंथ ट्वेल्थ नहीं करना है और आप डायरेक्टली कॉलेज में, है ना, सपोज कीजिए, है ना, टेंथ के बाद आप डायरेक्टली कॉलेज में, तो आपको कॉलेज में जाने के लिए कम टाइम लगेगा, इलेवंथ ट्वेल्थ का टाइम आपका बच जाएगा, सही है। तो यहाँ पर भी यही है कि जितनी ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी रहेगी उतना उतनी ही Rate of Reaction कम होगी, बट एक्टिवेशन एनर्जी अगर कम है तो Rate of Reaction ज़्यादा है, है ना। तो यही लिखा है, in the presence of positive catalyst lower down the activation energy, hence increase the rate of reaction, but in the presence of negative catalyst increases the activation energy, hence in, hence decreases the rate of reaction. मतलब कि अगर नेगेटिव कैटलिस्ट है तो वो क्या कर देगा, एक्टिवेशन एनर्जी को हाई कर देगा, इंक्रीज कर देगा, बढ़ा देगा, तो अपने आप जो Rate of Reaction है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो I think जो पांचों पॉइंट है, इसके अलावा एक और सिक्स्थ पॉइंट भी मुझे याद आ रहा है, सिक्स्थ पॉइंट है रेडिएशन का, ठीक है।
रेडिएशन का भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहता हूँ हाइड्रोजन H2 और Cl2 का। अगर ये दोनों रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, HCl बनेगा, है ना। लेकिन अगर H न्यू सनलाइट की प्रेजेंस है तो ये रिएक्शन रैपिड हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी। बट इसके अपोजिट अगर यही रिएक्शन H2 और Cl2 बिना लाइट के, बिना सनलाइट के अगर करे ये रिएक्शन, तो यहाँ पर ये रिएक्शन क्या होगी, स्लो होगी। यहाँ पर एच न्यू प्रेजेंट नहीं होगा, तो इसीलिए ये रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाएगी। तो रेडिएशन का भी इफेक्ट पड़ता है Rate of Reaction पे, ये भी आप चाहे तो लिख सकते हैं। बट जो पांच पॉइंट मैंने आपको बताए हैं ये भी काफ़ी है आपकी एग्जाम के लिए। अगर आपको ये भी याद रखना है तो रख सकते हैं, ये एग्जाम्पल भी सही है, ठीक है। तो I think ये जो पांचों पॉइंट हमने करे ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। और पहले हमने Rate of Reaction के बारे में पढ़ा, फॉर्मूले के बारे में पढ़ा, वो भी आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। चलिए गाइज मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, जय हिंद।